सुरेश और महेश दो थे भाईों दोनों में थी प्रमोशन की लड़ाई प्रमोशन के लिए दोनों की थी बिलकुल अलग अप्रोच महेश था चिल डूड पर सुरेश की थी वही ट्रेडिशनल सुरच एक दिन बॉस ने बूला प्रमोशन वाला केविन उसका हो जाएगा समझदारी से जो स्पेर पार्ट्स का इंतिजाम कर पाएगा ये सुनते ही सुरेश हुआ नौद ग्यारा लेकिन ये क्या महेश ने आराम से अपने टेबल पे पैर पसा रहा कुछ दिर बाद बॉस का मोबाईल बचा प्रमोशन वाला नया केविन महेश के लिए सजा इधर सुरेश जब पार्ट्स का इंतिजाम कर ओफिस लोटा तो वहां का मंजर देख बेचारे का दिल टूटा थोड़ा परताल किया तो उसे समझ आया कि ये कमाल तो आईसारी शौपी से हो गया भाया अब आईशर जन्यून पार्ट्स पाना हुआ और भी आसार आईशरी शौपी ही है स्मार्ट समाला